हेलो गाइस, तो गाइस मैं यहाँ पे दिन की फर्स्ट ट्रेड ले चुका हूँ और मैंने यहाँ पे Banknifty की पुट को शॉर्ट किया एक सौ तिरपन के भाव पे। इसका ओपन प्राइस है डेढ़ सौ और अभी इसका लो भी लगा एक सौ बीस का, ये तो पता नहीं कब मेरे को लग गया, लेकिन दोस्तों अभी मैंने यहाँ पे स्टॉप Loss को भी ट्रेल कर लिया, ठीक है। तो let's see, अभी देखते हैं कि ट्रेड में क्या होता है। और दोस्तों जैसे कि आप सबको पता है आज Thursday Expiry है और आज बहुत ही संभल के काम करना होता है दोस्तों। आज के दिन पैसा बनाना इतना आसान नहीं होता, ठीक है। इस तरह के दिन में Thursday Expiry पे ज़्यादातर trader पैसा गंवाती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम फुल डिसिप्लिन से काम करेंगे। भाई लोगों यहाँ पे जो मेरा टीएसएल है वो कट चुका है बहुत ही छोटे से Loss में, ठीक है। तो अभी देखते हैं नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी का वेट करते हैं। तो भाई लोगों यहाँ पे मेरी सेकंड एंट्री भी हो चुकी है, ठीक है। सेम स्ट्राइक प्राइस में मैंने सेम प्राइस पे यहाँ पे ऑर्डर को एग्जीक्यूट किया है। तो let's see अभी देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे मेरा एसएल भी कट सकता है, ठीक है। काफ़ी हाई चांस है क्योंकि दोस्तों मार्केट आज काफ़ी वोलेटाइल रहने वाली है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही डिसिप्लिन से और बहुत ही संभल के काम करूँगा, बहुत ही छोटा मोटा Loss लेते हुए। तो let's see भी देखते हैं। तो भाई लोगों यहाँ पे मेरा ये भी एसएल पूरा ही कट चुका है, ठीक है। अब मैं आगे ट्रेड बहुत ही संभल के लूँगा। देख तो गाइज मैंने यहाँ पे नेक्स्ट एंट्री भी ले ली है, वो ली है मैंने तिरालीस हज़ार छः सौ की पुट में, ठीक है। मैंने पुट को शॉर्ट किया है, वो है एक सौ पैंसठ के भाव पे। तो let's see अभी देखते हैं इस ट्रेड में क्या होता है दोस्तों। तो भाई लोगों जो हमारा छोटा मोटा Loss था वो भी रिकवर हो चुका है और इसका लो लग चुका है एक सौ चौंतीस के भाव का, ठीक है। अकॉर्डिंगली हमने यहाँ पे अपने स्टॉप Loss को ट्रेल कर लिया है। तो दोस्तों यहाँ पे जो छोटा मोटा Loss था वो रिकवर हो चुका है, लेकिन दोस्तों ये ट्रेड Loss रिकवरी के लिए बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वेट ही करने वाला हूँ, ठीक है। जो मेरा प्रीवियस Loss है बस वही रह जाएगा अगर मेरा यहाँ पे एसएल भी कटता है, क्योंकि मेरा एसएल आ चुका है ऑन कॉस्ट, ठीक है। तो let's see अभी देखते हैं कि क्या होता है ट्रेड में। और दोस्तों इस ट्रेड की एंट्री की बात की जाए, वो मैंने एंट्री इस पर्पज़ से लिए दोस्तों। इसका जब मैंने यहाँ पे एंट्री ले रहा था तो इसका लो था एक सौ सड़सठ के भाव का, ठीक है। तो जैसे इस स्ट्राइक प्राइस ने तिरालीस हज़ार छः सौ की यहाँ पे इसने एक सौ सड़सठ का लो ब्रेक किया तो मैंने यहाँ पे एंट्री ले ली है, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि ट्रेड में क्या होता है दोस्तों। ये ट्रेड हमारा फिर से Loss में बदल चुका है, ठीक है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं, देखते हैं अभी। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा नेक्स्ट ट्रेड था उसमें हमारा टीएसएल कट चुका है ऑन कॉस्ट, ठीक है। और दोस्तों एक बार इसने मुझे यहाँ पे मेरा सारा Loss भी रिकवर हो गया था और मैं छोटे मोटे प्रॉफिट में भी आ गया था, ठीक है। लेकिन दोस्तों ये ट्रेड Loss रिकवरी के लिए बिल्कुल भी नहीं था, ठीक है। ये ट्रेड था प्रॉफिट बनाने के लिए, ठीक है। यहाँ पे मैं छोटा मोटा Loss ज़रूर ले लूँगा, ठीक है। मैं यहाँ पे छोटा प्रॉफिट नहीं लूँगा, ठीक है। बाकी देखते हैं दोस्तों अब नेक्स्ट एंट्री मैं लेता हूँ या नहीं, फिर जो भी होगा मैं आपको अपडेट करता हूँ। तो भाई लोगों उसके बाद मैंने यहाँ पे और भी एंट्री ली, मैं आपको ऑर्डर बुक भी दिखा देता हूँ। दोस्तों मैंने यहाँ पे मॉर्निंग में जो ट्रेड ली थी एक लोट के साथ, तो वहाँ पे टीएसएल कटा, उसके बाद फिर मेरा प्रॉपर एसएल गया एंड उसके बाद फिर मेरा टीएसएल कटा एंड फिर मैंने एक और एंट्री ली कॉल साइड पे, ठीक है। वहाँ पे जो ब्रेकआउट था वो डिसअपेयर हो गया। फिर मैंने अब थोड़ी देर पहले एक एंट्री ली यहाँ पे 87 के भाव पे पुट साइड में, तो दोस्तों यहाँ पे भी जो ब्रेकआउट था वो भी डिसअपेयर हो गया, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे फिर तुरंत एग्जिट कर दिया, ठीक है। तो दोस्तों आज मैंने आपको जैसे सुबह ही बताया था कि थर्सडे एक्सपायरी है दोस्तों, बहुत संभल के trading करनी होती है, ठीक है, क्योंकि थर्सडे एक्सपायरी वाले दिन ही ऐसा होता है जहाँ पे ज़्यादा Loss होते हैं और बड़े ही प्रॉफिट होते हैं, ठीक है। अब ज़्यादा Loss करना तो दोस्तों वो हमारे हाथ में है कि हम यहाँ पे कितना Loss लेने वाले हैं, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे मुझे हज़ार रुपये का Loss हो गया तो मैं अब यहाँ पे आगे कोई trading नहीं करने वाला, ठीक है। यहाँ पे टोटल मैंने ट्रेड कितनी की, फाइव ट्रेड की। अब कुछ trader यहाँ पे ये भी सोच रहे होंगे कि ये तो ओवर trading होगी। दोस्तों इसको ओवर trading नहीं बोलते, ठीक है। अगर मैंने यहाँ पे पाँच ट्रेड ली तो इसको ओवर trading नहीं बोलते दोस्तों, ओवर trading उसको बोलते अगर मैं यहाँ पे बहुत ही बड़ा नुकसान ले लेता, ठीक है। जैसे मेरा हज़ार रुपये का Loss है, अगर मुझे यहाँ पे हो जाता छः सात हज़ार रुपये का Loss, ठीक है, मेरी कैपेसिटी से ऊपर, तो उसको हम बोलेंगे ओवर trading, ठीक है। हम इसको ओवर trading नहीं बोलेंगे। और दोस्तों अगर मैं आपको Banknifty का हाल दिखाऊँ तो तो दोस्तों हम आ चुके हैं Banknifty के चार्ट पे। दोस्तों आप देख सकते हैं आज एक्सपायरी वाला दिन है और Banknifty का चार्ट कुछ इस तरह का है, ठीक है। Banknifty ने गैप अप दिया, ठीक है, वहाँ से नीचे फिसला, फिर ऊपर गया, ठीक है, फिर नीचे फिसला, फिर ऊपर जा रहा है अब। तो दोस्तों ये सब आज इसी तरह मार्केट में चलता रहा। एग्जाम्पल भी दिखा देता हूँ दोस्तों, जिस ब्रेकआउट की मैं बात कर रहा था वो ब्रेकआउट था दोस्तों यहाँ पे जो लेवल है तिरालीस हज़ार पाँच सौ बयासी के, ठीक है। अभी इसने यहाँ पे ब्रेकआउट ये क्रॉस कर दिया, ठीक है। इससे पहले यहाँ से ये रिट्रेस किया फिर वापस आया, ठीक है, ऐसे ही चलता रहा। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ब्रेकआउट मिला, लेकिन अब यहाँ से फिर ये वापस आने लगा है, ठीक है। जो मेरी स्ट्राइक प्राइस थी वो थी, अभी चल रहा है इसका वो एट्टी फाइव, मैंने इसको शॉर्ट किया था एट्टी सेवन के प्राइस पे। तो दोस्तों यहाँ पे देखो दोस्तों, अब अगर आपकी Loss की लिमिट पूरी हो गई और आप फिर भी स्क्रीन के सामने बैठे हो तो दोस्तों देखो मार्केट तो आपको लालच देती रहेगी, ठीक है, आपको कहीं ना कहीं एंट्री बना के दे ही देगी, ठीक है, आप एंट्री ले लोगे, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको लगता है कि यार अब मैं और, और ज़्यादा Loss नहीं लेने वाला, तो उस टाइम सिस्टम को बंद कर दो, ठीक है। आप trading फिर कर लेना, ठीक है, नेक्स्ट डे कर लेना, ठीक है, मंडे कर लेना trading, ठीक है। कहीं stock Market अभी कहीं नहीं भागी जा रही है, ठीक है। तो इसी अप्रोच के साथ काम करना है। अधिकतर trader क्या करते हैं, trader क्या करते हैं कि ट्रेड पे ट्रेड लेते रहते हैं कि नहीं Loss रिकवर करना है, Loss रिकवर करना है। उनके दिमाग में फिर प्रॉफिट नहीं, फिर उनके दिमाग में चलता है Loss, ठीक है। तो इस ऐसे अप्रोच के साथ हमें काम नहीं करना, ठीक है, अपने डिसिप्लिन एंड रूल रेगुलेशन को ही अपनाना है, ठीक है। चलिए दोस्तों, I am done for the day. अब मैं कोई फर्दर ट्रेड नहीं लेने वाला।